Hello everyone, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल VMaths पर। तो हम लोग रेंज पढ़ रहे थे बेटा हमारी प्रीवियस वीडियो में, तो आज उसी को कंटिन्यू करते हुए हमारे कुछ कंसेप्ट्स बचे हुए हैं रेंज के, उसको कवर करते हुए हम लोग आगे चलेंगे, ठीक है। तो उससे पहले कुछ क्वेश्चन कराना चाहता हूँ मैं आपसे, ताकि आपका एक बार रिवाइज भी हो जाए जो आपने कल सीखा था उससे रिगार्डिंग, ठीक है। सपोज करिए आपको निकालना है रेंज, आपको रेंज निकालना है, किसका रेंज निकला निकालेंगे, y is equal to log base में लिखा हुआ है वन बाई टू और log के अंदर क्या है आपके पास sine x minus cos x, ठीक है, प्लस में थ्री रूट टू और डिवाइडेड बाय रूट टू। अब ऐसा क्वेश्चन देख के आपको घबराना नहीं है भाई, ठीक है। ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन देखा अरे सर ये क्या दे दिया आपने, ये तो नहीं होना चाहिए था इतना बड़ा क्वेश्चन, ठीक है। तो घबराना नहीं है। आपको क्या सिखाया मैंने, आपको मैंने सिखाया है कि इसका एक मूल मंत्र क्या दिया था कि जो हम जानते हैं उससे हमें कहाँ तक जाना है, जो हम नहीं जानते या जो हम जानना चाहते हैं, जो जानते हैं उससे जो जानना चाहते हैं वहाँ पे हम लोग जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्या बोलोगे, आप क्या जानते हो, सबसे पहले आप क्या जानते हो, तो आप कहोगे सर मैं जानता हूँ कि sine x minus cos x, मैं इसको जानता हूँ, इसकी रेंज कैसे होगी, क्या जानते हो भाई सर, इसकी range under root of a square plus b square होती है, तो यहाँ वन है यहाँ भी वन है, तो रूट टू बनेगा सर इधर, तो माइनस में रूट टू, इससे रूट टू तक डायरेक्ट लिख दिया मैंने भाई, ठीक है। इतना आपको अब आ गया होगा अगर आपने पहले वाली इससे जस्ट पुरानी रेंज की वीडियो अगर आपने देखी है तो, ठीक है, इतना आपके बिल्कुल क्लियर होगा। ये आपने लिखा कैसे सर, फिर भी एक बार बता देता हूँ। कभी भी a sine x plus b cos x की फॉर्म लिखी होती है तो माइनस में under root a square plus b square से प्लस का under root a square plus b square तक उसकी रेंज होती है, ठीक है, ये हम जानते हैं। अब हमें जाना कहाँ तक है, हमें जाना है सर इसमें प्लस रूट थ्री टू और बाई रूट टू तक जाते हैं। तो इसमें दोनों में क्या करिए, दोनों ही केस में आप ये कर लीजिए, आगे आप जाओगे इससे, अब हम इतना तो हम जानते ही हैं, इससे मैं क्या कर लेता हूँ प्लस थ्री रूट टू कर देता हूँ, तो तीनों तरफ करोगे तो यहाँ पे थ्री रूट टू और रूट टू कितना बनेगा, लिख देता हूँ root two plus three root two, यहाँ क्या बनेगा माइनस रूट टू प्लस में थ्री रूट टू। अब ये मेरा यहाँ तो बन गया टू रूट टू। अब इसको मैं ऐसे ही मेंशन कर रहा हूँ, लिख नहीं रहा हूँ, आप इतना ही मान लीजिए, इतना लिखा हुआ है। फिर है यहाँ पे फोर रूट टू बन गया। अब सर इसका इतना तो मैं जान चुका हूँ, अब नीचे वाला और जान लेता हूँ, डिवाइडेड बाय रूट टू कर लेता हूँ। डिवाइड बाय रूट टू करोगे तो हर तरफ रूट टू से डिवाइड करना पड़ेगा, हर तरफ रूट टू से करोगे तो यहाँ से क्या बन गया, ये बन गया फोर और यहाँ बन गया मेरा टू। ये मैं अब अंदर की पूरी ब्रैकेट को जान चुका हूँ सर, जो ये अंदर पूरी ब्रैकेट लिखी हो ना लॉग के अलावा, ये कंप्लीट मैं जान चुका हूँ, ठीक। अब क्या जानना है, इस पे सर लॉग और लगा देता हूँ, इस पे क्या लगा देता हूँ, इस पे सर लॉग लगा देता हूँ बेस वन बाई टू। तो यहाँ पे जब लगाओगे लॉग टू बेस में वन बाई टू, यहाँ पे भी लगा चुके हो लॉग वन बाई टू बेस है फोर, और यहाँ पे भी लॉग बेस में वन बाई टू, और ये ब्रैकेट है ही अंदर। अब यहाँ से एक चीज ध्यान क्या रखनी है सर, बेस मेरा एक से छोटा, बेस मेरा जब भी एक से छोटा होगा, इनइक्वालिटी चैप्टर में सीखा है सर, इनइक्वालिटी चेंज हो जाएगी सर, उल्टी हो जाएगी। ये, ये टर्निंग पॉइंट है भाई इस क्वेश्चन का। अगर आपको ये भी आता है ना, जिसे जानते हो से जिसे जानना चाहते हो, ये भी मूल मंत्र सीख लिया, तो यहाँ पे आप फंस सकते हो नीचे, जहाँ ऑरेंज कलर से मैंने दिखाया कि यहाँ आके आपको इतना दिमाग खुला जरूर रखना है, इतना दिमाग जरूर खुला रखना है कि सर लॉग लगा रहा हूँ ना, लॉग लगा रहा हूँ तो बेस क्या है, एक से छोटा, बेस एक से छोटा है तो ये डिक्रीजिंग फंक्शन है सर, डिक्रीजिंग फंक्शन के लिए इनइक्वालिटी को उल्टा कर दूंगा, ऐसे है तो उल्टी कर दूंगा सर, ठीक है, ये आपको करना है। अब आप आराम से कर दोगे इसको। अब आप क्या कर दोगे, अब आप इसको आराम से सोल्व कर दोगे। आप कहोगे सर लॉग टू है, यहाँ वन बाई टू है, तो ये टू की पावर माइनस वन दिया हुआ है कहीं ना कहीं, तो ये मेरा माइनस में वन आंसर देगा सर। ये आ गया, यहाँ पे मेरा लॉग, ये तो फंक्शन है ही मेरे पास सर, और यहाँ पे टू की पावर जब माइनस वन करूंगा, लॉग वाला चैप्टर देखिए, चैप्टर नंबर थ्री पूरा पढ़ा रखा है अच्छे से, यहाँ से आंसर क्या आ जाएगा आपका, आपको सर टू की पावर ऊपर टू है, यहाँ से टू की पावर माइनस वन, तो ये माइनस टू आंसर दे देगा सर। क्या आंसर दे देगा, माइनस टू। तो आपका रेंज कितना आया, अब आप यहाँ देखिए आराम से कह सकते हो सर मेरा माइनस वन से माइनस टू, मैं इधर छोटा सा लिख देता हूँ, रेंज मेरा सर आया माइनस टू से माइनस वन, आंसर आ गया मेरा सर। देखिए कैसा क्वेश्चन था और कैसा आप सोल्व करके ले आए हो, और क्या आपने इसमें y से x की तरफ गए या x से y की तरफ आए हो? नहीं सर, मैं सीधा बना लूंगा। क्या किया, जिसको जानते हो वहां से जिसको जानना चाहते हो वहां तक पहुंचना है बस मुझे। आ गया सर मेरा आंसर। अब इसी के बेसिस पे आपको एक क्वेश्चन और देता हूँ, एक क्वेश्चन और देता हूँ, हो सकता है आप लोग उसमें हिल जाओ थोड़ा सा, तो समझ के रखिएगा, ठीक है। आपको निकालनी है रेंज, रेंज ऑफ, अब आप खुद देखिएगा आप कितने बड़े बड़े क्वेश्चन अपने आप सोल्व कर पा रहे हो। लॉग, फिर यहाँ लिखा हुआ टू माइनस, फिर है लॉग अंडर रूट टू, इसमें लिखा हुआ है mod six sine x, six sine square x plus one, mod खत्म, ये अंदर लिखा हुआ है। ये आपको बताना है भाई, आप क्या कहोगे सर, जिसको जानता हूँ से जिसको जानना चाहता हूँ वहाँ जाऊँगा, इतना बड़ा तो मैं सोल्व नहीं कर पा रहा हूँ। मैं सर ये जरूर जानता हूँ सर, मैं ये जानता हूँ, मैं क्या जानता हूँ, मैं जानता हूँ सर साइन एक्स जो होता है ना, ये मेरा वन से माइनस वन से वन तक लाई करता है सर। फिर मैं साइन स्क्वायर एक्स जानता हूँ सर, मैं जानता हूँ कि जो साइन स्क्वायर एक्स होगा वो मेरा वन से जीरो से वन लाई करेगा। देखिए अब ये नहीं करना आपको, यहाँ पे दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर दो, ये वन से वन हो जाए। इसका देखिए मैं प्रूफ दे देता हूँ, इसलिए को-, हर क्वेश्चन आपको कुछ नई चीज़ सिखाने के लिए मैं लेके आता हूँ। अब देखिए आपका साइन एक्स का ग्राफ अगर ऐसा था ना, आपका कर्व ऐसा आता है, इसका जब स्क्वायर करोगे तो वो कर्व आपका जो नेगेटिव है ना, ये चीज़ भी पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाती है आपकी, ये चीज़ भी पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाती है, तो आपका कर्व ऐसा आएगा, जीरो से वन में चलेगा फिर वो, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ये है साइन स्क्वायर का और ये है साइन एक्स का। ये छोटी छोटी बारीकियां याद रखनी है। यहाँ से मैंने क्या सिखाई, पहली चीज़ सिखा दी कि साइन एक्स माइनस वन से वन होगा, तो ये पॉइंट जरूर याद रखिएगा, साइन स्क्वायर एक्स जीरो से वन होता है सर मेरा, ठीक। अब मुझे क्या करना है सर, साइन स्क्वायर के बराबर में, अच्छा ये मोड नहीं लगाएंगे आप यहाँ पे ना, सिक्सटीन लिखिएगा, यहाँ ये क्या है, sixteen sine square x plus one है, मॉडुलस अभी नहीं लगाते हैं पहले, ठीक है। अब सर मुझे सिक्सटीन साइन स्क्वायर एक्स जाना है तो चले जाइए भाई, सिक्सटीन साइन स्क्वायर एक्स, यहाँ सिक्सटीन से मल्टीप्लाई किया सिक्सटीन बन गया, यहाँ किया तो जीरो बना। अब सर मुझे वन पे और जाना है तो सिक्सटीन साइन स्क्वायर एक्स में वन ऐड कर लेता हूँ सर, इसमें वन ऐड किया तो यहाँ पे sixteen sine square x plus one, सोलह में एक ऐड करोगे तो सत्रह बन जाएगा। तो आप कहोगे सर यहाँ से तो सत्रह आ गया, यहाँ से मेरा वन आ गया। इतनी चीज़ देखी। अब आपको क्या करना है, अब सर मुझे लॉग लगाना है, इसके बाहर निकलोगे आप, देखिए कहाँ निकलोगे मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ। आप यहाँ तक का जान चुके हो, अब इसके बाहर का जान लो, फिर उसके बाहर का जान लेना, फिर उसके बाहर का जान लेना, पूरा पहुंच जाओगे आप। डोमेन में देखिए मैं आपको क्या बताता था, डोमेन में मैं आपको एक, एक देखिए ध्यान से सुनिएगा मेरी इस चीज़ को। डोमेन में आपको क्या बताता था, पहले वाले से शुरू कर दीजिए जो y के बराबर में लिखा हुआ है, वहां से एक एक स्टेप करते हुए अंदर तक सोल्व करते चले। रेंज में मैं क्या बताता हूँ, अंदर से उठो, अंदर से उठा के एक एक करते बाहर लेके आओ, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। अब इस पे जब मैं लॉग लगाऊंगा, लॉग में रूट टू लगा दिया मान लो, मैंने क्या लगाया यहाँ पे, मैंने अगर लॉग लगाया यहाँ पे, तो यहाँ जब मैं करूँगा तो क्या आएगा मेरा लोगरिथम में रूट टू वन, और इस पे मेरा आ जाएगा लॉग रूट टू लगाया, यहाँ मेरा sixteen sine square x plus one चल ही रहा है, और यहाँ जब मैंने लगाया लोगरिथम रूट टू और यहाँ मेरा सत्रह है। अब आप एक चीज़ बताओ, रूट टू की वैल्यू क्या होती है? आप कहोगे, यहाँ लिख रहा हूँ, रूट टू की क्या वैल्यू होती है? आपको सर रूट टू की वैल्यू होती है वन पॉइंट फोर समथिंग, तो बेस कैसा है, एक से बड़ा है या एक से छोटा है? तो एक से बड़ा है सर। तो क्या इनइक्वालिटी चेंज होगी? नहीं होगी सर, पहली चीज नहीं होगी सर। अब यहाँ से क्या देखा, बेस कुछ भी हो सर, लॉग वन की वैल्यू जीरो होती है। लोगैरिथम वाले चैप्टर में सीखा सर मैंने, बेस कुछ भी हो लॉग की वैल्यू लॉग वन की value zero, greater equal to ये लॉग वाला पूरा ऐसे कैसे लिखा हुआ है। यहाँ से अब देखिए ये है आपका टू की पावर वन बाई टू और ये है सत्रह, सत्रह क्या है, सोलह के आगे, सिक्सटीन क्या होता है, टू की पावर फोर मेरा सिक्सटीन होता है। तो इसको मैं क्या कहता हूँ, इसको मैं ना सोलह मान लेता हूँ, तो मेरा फोर अपॉन टू की पावर वन बाई टू है ना, टू की पावर रूट टू क्या है, टू की पावर वन बाई टू, तो four by one by two जब आप करोगे, यहाँ बन गया लॉग सिक्सटीन को मैं फोर मान चुका था, टू की पावर फोर मान चुका था, टू ये भी टू हो गया तो वन दे देगा हमारा, ठीक है। यहाँ से मेरा क्या निकल के आया, एट आ गया, ये ऐसे कैसे है ही, और यहाँ से मेरा आ गया जीरो, ठीक है। इतना आप जान चुके। अब आपको जानना क्या था इसके आगे, माइनस साइन और जानना था सर, तो माइनस साइन जैसे ही जाना आपने माइनस लगाया तो आपकी इनइक्वालिटी कैसी हो जाएगी, आपको सर मेरी इनइक्वालिटी चेंज हो जाएगी, मेरी इनइक्वालिटी सर चेंज हो जाएगी माइनस एट, यहाँ तक आप आ गए, ठीक है, माइनस एट तक आप आ गए। अब आप एक चीज़ देखो मेरे साथ, एक चीज़ जानना आपको, एक चीज़ क्या जाननी है। अब आप क्या कहोगे, इसमें सर मुझे टू और ऐड कर लेता हूँ मैं, इसमें ना सर अब मैं यहाँ तक और जान लेता हूँ, दो और ऐड करूँगा तो आपका क्या आ जाएगा, अगले पेज पे देखिएगा आपका आ जाएगा, इधर आपका क्या आया, आप कहोगे सर इधर मेरा टू आ गया, ठीक है, फिर सर मेरा आ गया two minus log root two, इतना सर मैं जान चुका हूँ, sixteen sine square x plus one greater equal to, यहाँ सर माइनस एट था तो दो और जोड़ा तो माइनस सिक्स बन गया। अब एक चीज़ देखिए यहाँ से आप क्या करोगे, मॉडुलस में जैसे करते थे ना वैसी एक चीज़ करेंगे, लॉग की वैल्यू, लॉग की वैल्यू हमेशा, वो मैं यहीं करा देता हूँ आपको ना, आपको क्लियर हो जाएगा। लॉग की वैल्यू हमेशा पॉजिटिव आंसर देती है सर, लॉग लगाने के बाद हमेशा क्या मिलता है, हमेशा सर पॉजिटिव मिलता है, हमेशा क्या मिलता है, पॉजिटिव मिलता है। इसको भी आप अभी छोड़ो थोड़ी देर के लिए, यहाँ तक आप आ जाओ, आप यहाँ पहुँच गए, आप जैसे ही यहाँ पे पहुँचे हो, यहाँ पे पहुँचे, अब वो स्टेप आएगा। देखिए अब आपको आगे का क्या जानना था, इसके आगे सर मेरे को लॉग और जानना है, इसके आगे लॉग और जानना है, ठीक है, इसके आगे लॉग और जानना है तो इस पे भी पूरे पे लॉग लगा दो। सपोज करिए अब आपने यहाँ पे लॉग लगा दिया, तो लॉग लगाओगे तो इधर भी लॉग लगेगा, लॉग ऑफ टू, यहाँ भी लॉग लगेगा, log of two minus log root two Sixteen sine square x plus one greater equal to log of minus six हो जाएगा। अब आप कहोगे सर ये तो मेरा डिफाइन ही नहीं होता। क्यों नहीं होता? कभी भी मेरा आर्ग्यूमेंट नेगेटिव नहीं हो सकता, क्योंकि लॉग के अंदर तो x मेरा ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए था। यहाँ तो ये माइनस सिक्स हो रहा है, ये तो मेरा डिफाइन ही नहीं है सर, मेरा सिर्फ इतना खेल बचेगा। या फिर इसको मैं कह सकता हूँ अब सर मेरे पास हो जाएगा लॉग ऑफ टू, और यहाँ मेरा फंक्शन है, इसको पूरे को y लिख लेता हूँ। ये सर मेरा ज़ीरो से तो बड़ा होता ही है, ये मेरा ज़ीरो से तो बड़ा होता ही है, ऐसा मैं कहता हूँ ना, ये मेरा ज़ीरो से तो बड़ा होता है सर, ये ज़ीरो पे मैं लगा सकता हूँ। तो यहाँ पे जब मैं लॉग ज़ीरो लगाऊंगा, लॉग ऑफ ज़ीरो जब मैंने लगाया तो उस केस को देखिए हम क्या कहते हैं, लॉग ऑफ ज़ीरो जब मैंने लगाया, अब इस केस को मैं इजीली क्या कह सकता हूँ, मेरा रेंज यहाँ से निकल गया सर, मेरा रेंज यहाँ से निकला। अब देखिए लॉग ऑफ ज़ीरो है, अब लॉग का ग्राफ होता कैसे है, ये लॉग का ग्राफ होता है आपका, ठीक है। यहाँ से आप रेंज इजीली बता दोगे सर, मेरी जो रेंज आएगी ना, मेरी रेंज सर जो बिलोंग करेगी वो मेरी सर माइनस इनफाइनाइट ओपन हो जाएगा, माइनस इनफाइनाइट से और लॉग टू तक करेगी सर। क्यों करेगी? क्योंकि सर जो लॉग ज़ीरो होता है ये मेरा माइनस इनफाइनाइट पे होता है, यहाँ लॉग टू हो गया, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन होगा। देखिए आपका क्वेश्चन कितना बड़ा था और आपने सोल्व करके कितना बना लिया इसको, आप इजीली पहुंच गए। तो आपने किया क्या क्या वो चीज़ें देखते चलिए आप। आपने सबसे पहले किया, मैं साइन एक्स को जानता हूँ सर, साइन एक्स के बाद मैं साइन स्क्वायर एक्स को भी जानता हूँ सर, ज़ीरो से वन पे आ जाएगा। फिर सर मैंने इसमें सिक्सटीन से मल्टीप्लाई कराया, मैंने इसमें प्लस वन किया, उसके बाद लॉग रूट टू जब लगाया तो रूट टू लगाया तो मेरे को सत्रह पे तो सोल्व करना मुश्किल पड़ रहा था, मैंने इसको सोलह मान लिया तो अप्रोक्स अप्रोक्स मेरा आठ आ गया। ये अप्रोक्सीमेशन किया तो मेरा माइनस एट आ गया सर। जैसे ही माइनस एट आया फिर माइनस सिक्स हुआ, माइनस सिक्स देखिए अगले पेज पे देखिए माइनस सिक्स हुआ तो सर फिर मेरा दोबारा लॉग लगाया तो लॉग नेगेटिव पे डिफाइन नहीं होता तो जीरो से तो बड़ा होगा। अब जब लॉग ऑफ जीरो हो जाएगा और उससे लेस भी हो रहा है, उससे क्या हो रहा है, उससे लेस भी हो रहा है, ठीक है, उससे लेस भी हो रहा है, तो लॉग टू इधर आ गया सर, लॉग टू आ गया तो इधर मेरा माइनस इनफाइनाइट हो गया। अब आपको एक चीज़ लिखवा रहा हूँ, लॉग तो मैंने लिखवा दिया आपको, अब ये माइनस इनफाइनाइट आया क्यों है, आप देखिए माइनस इनफाइनाइट आया क्यों है। एक चीज़ और कंसिडर करिएगा, यहाँ पे ना ये कभी भी ये नहीं आएगा हमारा, इक्वल टू वाला नहीं आता कभी भी, यही रहता है हमारा, ठीक है। अब ये है क्यों, इस चीज़ को ना अच्छे से समझिए आप एक बार मेरे से, इस चीज़ को अच्छे से समझिए। ये क्या है सर, मेरा माइनस इनफाइनाइट है। अब ये लॉग कभी भी ना जीरो पे पड़ता नहीं है, जीरो पे पड़ता नहीं है ये, ये जीरो के बिल्कुल नज़दीक आ जाएगा, जीरो पे पड़ेगा नहीं, कभी भी जीरो पे टच नहीं करेगा, एक्स एक्सिस कभी भी जीरो पे टच नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि हम आर्ग्यूमेंट को हमेशा क्या कहते हैं, जीरो से हमेशा बड़ा, जीरो से हमेशा बड़ा, ऐसा बोलते थे, तो जीरो पे लाई नहीं करता ये, तो इसलिए यहाँ पे ओपन आ जाएगा और माइनस इनफाइनाइट यहाँ बन गया मेरा, ठीक है। अब एक चीज़ मैं आपको यहाँ लिखवाना चाहता हूँ, कुछ ना कंसेप्ट लिखवाना चाहता हूँ मैं आपको यहाँ पे, कुछ कंसेप्ट आपको यहाँ लिखवाना चाहता हूँ मैं।
तो कुछ चीज़ें देखिए आपको यहाँ ना कुछ चीज़ें लिखवाता हूँ मैं। वो चीज़ें क्या हैं हमारी, एक तरीके से आप ये याद रखिएगा, कुछ ना याद करने लायक चीज़ें हैं हमारी। आपको क्या करना है, इन चीज़ों को याद कर लेना अच्छे से। क्या करना है, याद कर लेना अच्छे से। पहली चीज़ लिखिए आप, पहली चीज़ लिखिए e to the power infinite कभी भी हो ना आपके सामने, आपके सामने e to the power infinite है, वो हमेशा इन्फिनिटी देता है। दूसरी लिख लीजिए, ई की पावर में कभी भी माइनस इन्फाइनाइट होगा, वो मुझे ज़ीरो देगा। वो क्यों ज़ीरो देता है? देखिए e to the power minus infinite क्या होता है, one upon e to the power infinite, और वन अपॉन इन्फिनिटी करोगे तो वो ज़ीरो ही देगा। इसके बाद और क्या याद रखें सर, और याद रखिए कभी भी Exponential function में जाओगे आप, मान लो टू की पावर इनफाइनाइट है, आपको सर इनफाइनाइट होगा, टू की पावर माइनस इनफाइनाइट आपको सर ज़ीरो होगा। ठीक, ये हो गया Exponential function कि a to the power infinite मेरा infinity, a to the power minus infinity zero. अब ये यहाँ से इंपॉर्टेंट है, देखिए कभी भी लिखा हुआ है लॉग में ज़ीरो, लॉग ज़ीरो की वैल्यू क्या होती है, माइनस इन्फिनिटी होती है। क्यों होती है सर? लॉग पे जैसे ही डंडा मारोगे तो बेस ई है मेरा, ई जाके उधर जाएगा। अब ई की कौन सी पावर ज़ीरो देती है, ई की पावर माइनस इनफाइनाइट ज़ीरो देती है, यहाँ आप ऑलरेडी देख चुके हो। ठीक, लॉग ऑफ वन मेरा हमेशा ज़ीरो देता है और लॉग ऑफ इनफाइनाइट मेरा, इनफाइनाइट पे क्या देगा, सपोज करिए लॉग ऑफ इनफाइनाइट, वो मेरा इनफाइनाइट ही देता है। ठीक है, तो ये कुछ ऐसी वैल्यूज हैं जो आपको याद रखनी है। इसी का यूज मैंने अभी पीछे क्वेश्चन में भी किया था। ठीक है, ये डायरेक्ट वैल्यूज आपको याद होनी चाहिए। अब आगे देखिए एक कंसेप्ट सिखाता हूं मैं आपको। आगे एक कंसेप्ट देखिए, ऐसे ही मान लीजिए आपको रेंज पे जाना है, रेंज पे जाना है। अगला कंसेप्ट क्या कहता है, आपको सपोज करिए y is equal to sine greatest integer में x लगा हुआ है और पाई लिखा हुआ है, इसका निकालना है। अब आप क्या करोगे, आप फंस जाओगे इसमें। आपको यहाँ करना क्या है, आपको सिर्फ यहाँ इतना करना है कि जब भी पाई के साथ, अगर आपको ट्रिग्नोमेट्रिक में ना पाई के साथ आपको ये Greatest integer की वैल्यू दिख जाए ना, Greatest integer की वैल्यू हो, ऐसा Greatest integer का ब्रैकेट हो, उसे क्या करिए आप, उसे एन लिख लीजिए, उसे एन पुकारो, एन पुकारो, एन पुकार लो भाई उसको। क्यों? अब Greatest integer का मतलब ही क्या होता है, ये जो ब्रैकेट लग जाती है इसका क्या मतलब होता है, इसका मतलब होता है सर कि एक इंटीजर वैल्यू है, इंटीजर वैल्यू को मैं एन से लिख लेता हूँ, इसको इंटीजर वैल्यू को क्या लिख लेता हूँ, इसको मैं एन से लिख लेता हूँ सर। एन से जैसे ही मैं इसको लिखूंगा मैं बहुत आसानी से सोल्व कर दूंगा सर इसको। ये हो गया मेरा y is equal to sine n pi, और सर साइन पाई पे वैल्यू देखिए, ये जब जाते हो ज़ीरो से ऐसे चलता जाता है, ये है ज़ीरो, ये पाई, ये टू पाई, ऐसे ही आगे जाके थ्री पाई पे फिर ज़ीरो हो जाएगा। तो एन पाई पे क्या होता है सर, एन पाई पे मेरी वैल्यू हमेशा ही क्या आती है, ज़ीरो आती है। इसका मतलब मेरी रेंज क्या हो गई, आप आराम से कह दोगे मेरी रेंज सर ज़ीरो हो गई।
इतना आसान था देखिए। अब सपोज करिए इसी से रिलेटेड एक एग्जांपल लेता हूँ, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ गया उठ के और आया भी था, बच्चों से हो नहीं पाया, आपको निकालना था range, range of y is equal to cos, cos के अंदर है टू, ये Greatest integer x लगा के plus one pi by two, और अपॉन में दिया हुआ है x square plus x plus one, ये दिया हुआ है। अब इसको क्या, जिसने पढ़ा है अच्छे से, जैसे अब मैंने आपको पढ़ा दिया, जिसने अच्छे से पढ़ा वो कहेगा अच्छा कोस है साथ में पाई दिखा मुझे तो यहाँ ग्रेटेस्ट लगा हुआ है, इसको सर मैं लिखूंगा cos two n plus one pi by two, upon नीचे ये लिखा हुआ है x square plus x plus one. Sir cos pi by two पे तो सर कितना होता है, कोस तो नब्बे पे सर जीरो होता है, पाई बाई टू की किसी भी वैल्यू पे चले जाओ कोस जीरो होता है, तो आंसर जीरो आ गया। आंसर जीरो आया तो रेंज कितनी हो गई इसकी, इसकी रेंज सर कुछ भी पुट कर लो जीरो ही आएगा। आ गया आंसर मेरा। कितना इजी क्वेश्चन था आपके लिए, ठीक है। अब आगे चलते हैं हम लोग, हम निकालेंगे रेंज ऑफ, अगला कंसेप्ट देखिए, अगला कंसेप्ट क्या है, अब कितने देख चुके हैं हम, पांच देख चुके हैं, ठीक है। अगला कंसेप्ट हमारा क्या कहता है, कोई भी फाइनाइट सेट है उसकी रेंज कैसे निकलेगी, रेंज ऑफ फाइनाइट सेट, कैसी रेंज, फाइनाइट सेट, इसकी रेंज निकालूंगा कैसे सर मैं, ये देखेंगे, ठीक है। तो इसके लिए आप सीधा ना स्टेप्स लिखिए, जो मैं आपको कुछ स्टेप्स सिखाता हूँ, आपको स्टेप्स लिखने हैं सीधे, स्टेप्स आप लिख लीजिए। क्वेश्चन मैं आपको जब कराऊंगा ना इसके, इसके बाद मैं आपको क्वेश्चन कराऊंगा, फिर आप निकाल लीजिएगा। और क्वेश्चन भी आप अगर लिखना चाहो तो पहले मुझसे वो भी लिख लो, लो पहले मैं क्वेश्चन लिख देता हूँ आपके लिए। क्वेश्चन अगर आप चाहते हो तो क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से आ जाए कि y is equal to one upon में पाई और फिर दिया हुआ sine inverse x plus tan inverse x। ऐसा कभी क्वेश्चन आ जाए, अब कैसे निकालोगे भाई? <laughs> ऐसा क्वेश्चन आ गया, अब रेंज निकालो, कैसे निकालोगे? तो ये कुछ ना ऐसे फाइनाइट Sets होते हैं, कभी भी अभी तक देखिए जितने तरीके मैं आपको सिखा चुका हूँ, डायरेक्ट डायरेक्ट सिखा चुका हूँ, अगर वैसा क्वेश्चन फंस रहा है तो उस तरीके से निकालो, नहीं फंस रहा है तो कैसे करोगे वो बस मैं आपको यहाँ पे सिखाना चाह रहा हूँ। क्या करेंगे, स्टेप्स लिख लीजिए भाई, क्या लिखिए सर, स्टेप्स लिख लीजिए, स्टेप्स लिख लीजिए आप, या फिर स्टेप्स ना आप अगले पेज पे लिख लो, इस पे तो सोल्व करेंगे आप, ठीक है। स्टेप्स आप यहाँ लिख लीजिए, स्टेप्स हैं आपके, आपने स्टेप्स लिखे। पहला स्टेप क्या है, पहला स्टेप क्या कहता है, अगर डोमेन फंक्शन की if डोमेन, अगर उस फंक्शन की डोमेन मेरी फाइनाइट है, फाइनाइट मतलब मैं उसको काउंट कर पा रहा हूँ, अगर मेरी फंक्शन की डोमेन फाइनाइट सेट है, एक सेट दे रही है जिसको मैं काउंट कर पा रहा हूँ, फाइनाइट है, तो बिहेवियर देखिए आप, अगर फाइनाइट है तो check behaviour of a function, behaviour देखिए चेक फंक्शन का, बिहेवियर ऑफ फंक्शन। अब वो बिहेवियर क्या होगा, या तो वो फंक्शन इंक्रीजिंग होगा, कैसा होगा, या तो वो फंक्शन इंक्रीजिंग होगा या वो फंक्शन डिक्रीजिंग होगा, दो ही चीज तो होंगी। अब ये इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग फंक्शन मैंने आपको जब ग्राफ पढ़ाया था ना बेटा, उस टाइम बिल्कुल क्लियर किया था, अगर आपने अच्छे से देखा है ना सारे फंक्शंस के ग्राफ कराते हुए, लोगरिथम्स में भी मैंने बताया था आपको, एक्सपोनेंट्स जब पढ़ रहे थे तब भी मैंने आपको बताया था, ठीक है। क्या बताया था कि ग्राफ कभी भी एक्स एक्सिस से पॉजिटिव की तरफ जाते हुए ना, लेफ्ट से राइट जाते हुए ग्राफ अगर ऊपर की तरफ जा रहा है तो इंक्रीजिंग फंक्शन, ग्राफ नीचे की तरफ आ रहा है डिक्रीजिंग फंक्शन, ठीक है। आपको सबसे पहला स्टेप क्या करना है, डोमेन निकालनी है, डोमेन देखनी है कि वो फाइनाइट सेट है, तो आपको चेक करना है कि फंक्शन इंक्रीजिंग होगा या डिक्रीजिंग होगा, ठीक। सेकंड स्टेप आपका क्या कहता है, सेकंड स्टेप देखिए आपको कहता है, सेकंड स्टेप आपको करना है, सेकंड स्टेप देखिए, सेकंड स्टेप आपको कहता है कि अगर डोमेन जो है, क्या बोला सेकंड स्टेप ने, if domain क्या है फंक्शन की, सेट है आपका ए बी, कैसा इंटरवल है, इंटरवल है आपका ए बी, इंटरवल है आपका ए बी, ठीक है। डोमेन में डोमेन कैसा है, ए बी, ये क्या हो गया, फाइनाइट सेट हो गया आपका। तो आपको क्या करना है, आपका सपोज करिए इंक्रीजिंग फंक्शन है, फंक्शन इंक्रीजिंग कब होगा, जब आपका सर लेफ्ट से राइट में ऐसे पॉजिटिव जा रहा होगा, ठीक। फंक्शन इंक्रीजिंग है, इसको मैं ऐसे डिनोट कर रहा हूँ इंक्रीजिंग को, इंक्रीजिंग फंक्शन है तो आपकी रेंज क्या हो जाएगी, आपकी रेंज हो जाएगी सर मैं फंक्शन में ना पुट कर दूंगा इस वैल्यू को, f of a f of b, क्यों, ए मेरी कोई सर मिनिमम वैल्यू होगी और बी मेरी कोई मैक्सिमम वैल्यू होगी। ऐसे ही अगर आपका फंक्शन, अगर आपका फंक्शन डिक्रीजिंग है, ऐसे जा रहा है, तो आपकी रेंज, डिक्रीजिंग को ऐसे शो करता हूँ, ठीक है, तो आपकी रेंज क्या होगी, आपकी रेंज हो जाएगी सर मैं पहले एफ ऑफ बी पुट करूँ, क्योंकि ए तो मेरा बड़ा है बी छोटा है, तो एफ ऑफ बी पुट करूँगा, ये मिनिमम वैल्यू देगा, f of a maximum value देगा, ठीक है। ये आपके दो स्टेप होते हैं कोई भी ऐसा क्वेश्चन करने के, आपके दो स्टेप हैं। सबसे पहले डोमेन निकालो, डोमेन फाइनाइट सेट है, बस आपको ये चेक करना है फंक्शन इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग। इंक्रीजिंग है तो उस जो डोमेन आया ना उसको फंक्शन में पुट कर दो, उसके एक्सट्रीम पॉइंट्स को, तो आपका रेंज आ गया। आपका डिक्रीजिंग है तो भी पुट करना, लेकिन पुट उल्टे करे जाएंगे क्योंकि मिनिमम वैल्यू पहले लिखते हैं हम लोग। Sets जब पढ़ा था हमने, Sets में ही मैंने आपको इंटरवल्स पढ़ा दिए थे, फिर इनइक्वालिटीज के पहले लेक्चर में मैंने आपको इंटरवल्स पढ़ा दिए थे, ठीक है। आप पढ़ते नहीं हो तो उसमें फिर मैं क्या कर सकता हूँ, ठीक है, अब क्वेश्चन को सोल्व कैसे करेंगे? क्वेश्चन कैसा था? ये क्वेश्चन था। तो क्वेश्चन सोल्व करने के लिए क्या करेंगे हम लोग? हम कहेंगे सर ये तो वन बाई पाई को मैं भी ऐसे ही छोड़ देता हूँ। मेरे को क्या है, पहला स्टेप क्या है सर, डोमेन निकालूंगा। पहला स्टेप जैसे ही डोमेन निकालना है आपको, आप कहोगे सर साइन डोमेन याद होना चाहिए भाई, अब ऐसा नहीं रेंज सीख रहे हैं तो डोमेन भूल गए। साइन इनवर्स एक्स का डोमेन, आप कह दोगे साइन इनवर्स एक्स का डोमेन क्या होता है सर मेरा, वन से माइनस वन मेरा पुट करना होता है। तो यहाँ से सेट कैसा आ गया, आप कहोगे माइनस वन से वन मेरा डोमेन का सेट आ गया। फिर टेन इनवर्स एक्स क्या है सर, ये तो रियल क्लब का मेंबर है सर, are होगा, और इन दोनों का इंटरसेक्शन लोगे तो आपकी डोमेन आ गई, माइनस वन से वन इंटरवल आ गया। अब आप क्या कहोगे, मुझे सर देखना ग्राफ कैसा होगा, इंक्रीजिंग होगा डिक्रीजिंग होगा। तो देखिए साइन इनवर्स एक्स का बेटा ग्राफ इस तरीके का होता है, कुछ ऐसा होता है। तो अब आप देखिए लेफ्ट से राइट जाओगे तो ये ऊपर की तरफ बढ़ रहा है, तो ये इंक्रीजिंग है सर। कैसा ग्राफ है, इंक्रीजिंग है, ठीक। टेन इनवर्स एक्स का ग्राफ कैसा होता है, टेन इनवर्स एक्स का ग्राफ देखिए आपका कुछ इस तरीके का होता है, इस तरीके का कुछ ग्राफ होता है। ये भी देखिए लेफ्ट से राइट में जाते हुए बढ़ता जा रहा है, ये भी इंक्रीजिंग है सर। ये है साइन इनवर्स एक्स, ठीक है, ये है टेन इनवर्स एक्स। तो इंक्रीजिंग होगा तो क्या होगा सर, इसी को मैं पुट कर दूंगा, मेरा जो सेकंड स्टेप हो जाएगा ना वो मेरा यही कहता है सर, रेंज मेरी क्या हो जाएगी, रेंज मेरी हो जाएगी sir y is equal to one upon pi. अब मुझे रेंज होगी क्या, मुझे को पुट करना है sir f of minus one और एफ ऑफ वन, यही मेरी रेंज होगी सर। अब पुट करके देख लीजिए आप, आप जब पुट करने जाओगे आप क्या कहोगे पुट करते हुए, आप पुट करते हुए कहोगे sir y is equal to, या फिर आप देखिए मैं सर अगर इसमें sir f of minus one put करूंगा ना तो मेरा क्या बनेगा वन अपॉन पाई, और साइन इनवर्स एक्स था सर मतलब साइन इनवर्स में minus one plus tan inverse था सर मतलब टेन इनवर्स में माइनस वन। इसको जब मैं सोल्व करूंगा तो वन अपॉन पाई तो आपको दिखेगा, फिर साइन इनवर्स माइनस वन कितना होता है आपको sir minus pi by two. इसके लिए आपको देखिए इन चीज़ों की नॉलेज होनी चाहिए। Tan inverse minus one minus pi by four, यहाँ से सर मेरा कितना बन गया वन अपॉन पाई इंटू में ये बनेगा sir minus three pi by four, pi से पाई गया, यहाँ से मेरा आया sir minus three by four. Similarly जब आप एफ ऑफ वन पुट करोगे ना, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ आपको लेकिन करना है, वन पुट करोगे तो आपका थ्री बाई फोर आ जाएगा। आपकी रेंज कितनी आ जाएगी, रेंज अब सर मैं बता सकता हूँ, मेरी रेंज आएगी sir minus three by four minimum है और थ्री बाई फोर मैक्सिमम। यहाँ से मेरा आंसर आ गया सर, ठीक है। देखिए बहुत ईजी है। पहला स्टेप क्या निकाला, पहले स्टेप में सर डोमेन निकाली, पहले स्टेप में डोमेन निकाली सर, डोमेन निकाली, देख लिया, अब ग्राफ बनाए, इंक्रीजिंग फंक्शन है सर दोनों ही, तो रेंज निकालेंगे f of minus one put किया, एफ ऑफ वन पुट किया, आंसर आ गया, ठीक है। एक क्वेश्चन अगर और कहोगे तो एक क्वेश्चन और देखिए, एक क्वेश्चन सपोज करिए, मैं आपके सामने क्वेश्चन लिख रहा हूं, ये क्वेश्चन सीखने से पहले ना हम एक चीज़ सीखेंगे। ये क्वेश्चन करने से पहले हम लोग एक चीज़ करते हैं, हम लोग सीखते हैं अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन की रेंज। हम लोग क्या सीखेंगे? Range of quadratic equation. Quadratic equation को क्यू ई से लिख रहा हूँ अभी मैं, ठीक है, हाल फिलहाल में रेंज ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ठीक है। इसमें देखिए होता क्या है हमारे सामने, सपोज करिए हमारा दो तरीके के क्वाड्रेटिक इक्वेशन आते हैं। क्वाड्रेटिक इक्वेशन दो तरीके के कर्व आते हैं हमारे। एक कर्व ना मेरा इस तरीके का आएगा, देखिए एक कर्व मेरा पॉजिटिव होता है बेटा ऐसे ऊपर की तरफ। अब ये क्या होगा, पैराबोलिक शेप होगी, यहाँ पे ए मेरा ग्रेटर देन जीरो। ए क्या है, जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट होता है। ए क्या है, जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट होता है ना, मान लीजिए ऐसा ही लिखा हुआ है, जब एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट पॉजिटिव होगा, एक तो केस ऐसा होता है। अब आप कहोगे सर एक केस ये भी तो हो सकता है मेरा, एक केस सर ये भी तो हो सकता है कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट माइनस, मतलब माइनस में हो, तो यहाँ कह दूंगा बिल्कुल हो सकता है ए लेस देन जीरो होगा। ये दो ही केस पॉसिबल हैं सर मेरे, ये दो ही केस बेटा मेरे पॉसिबल होंगे क्वाड्रेटिक में। या तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट जीरो से बड़ा पॉजिटिव तो ऊपर की तरफ खुलेगा, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट नेगेटिव तो नीचे की तरफ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए मेरी रेंज क्या होगी, रेंज सर यहाँ मिनिमम पॉइंट है मेरा, ये क्या है y is equal to zero है सर मेरा, और ये क्या हो जाएगा, ये सर मेरे हो जाएंगे y is equal to infinite, infinite तक जाएगा सर। अब ये जो वैल्यू होती है ना ये वाली, यहाँ तो जीरो आपको दिख रही है, लेकिन हो सकता है, हो सकता है कि ऐसा ग्राफ आ जाए, ऐसा चला जाए, एक्स एक्सिस के भी नीचे चला जाए, ठीक है, तो मिनिमम पॉइंट अलग हो गया। तो आपको याद क्या रखना है, ये जो पॉइंट होता है ना मिनिमम वाला जो पॉइंट होगा, वो मिनिमम वाला पॉइंट होता है minus d upon four a, minus d upon four a. अब डी क्या होता है, b square minus four a c. तो यहां से आप क्या बता सकते हो, रेंज कितनी होगी क्वाड्रेटिक इक्वेशन की, आप कहोगे सर मिनिमम पॉइंट होता है minus d by four a, maximum point होता है इनफाइनाइट, इन्फिनिटी। और इस केस में क्या हो जाएगा, इस केस में आप कहोगे यहाँ पे भी देखिए जो ये तो हो गया मैक्सिमम पॉइंट, ये क्या हो गया मैक्सिमम हुआ मिनिमम हुआ, ये सर मेरा मैक्सिमम पॉइंट हो गया सर, मिनिमम तो मेरा माइनस इनफाइनाइट होगा, <laughs> ठीक है। तो मैक्सिमम भी क्या होगा, यहाँ पे भी minus d by four a पे देगा ये, ठीक है। तो यहाँ पे रेंज कितनी हो जाएगी, आप कहोगे सर यहाँ पे रेंज हो जाएगी माइनस इनफाइनाइट से minus, minus d by four a, ठीक है। ये मेरे को आपको सिखाना था क्वाड्रेटिक इक्वेशन के लिए। क्वाड्रेटिक इक्वेशन की रेंज कैसे आती है, दो तरीके के ग्राफ बनेंगे सर मेरे, या तो ऊपर जाएगा या नीचे आएगा।
एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट पॉजिटिव तो ऊपर सर, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट नेगेटिव तो नीचे सर। अब ये कैसा होता है, देखिए ये ऐसा होता है कि ना तो ये पॉजिटिव होता, ये इंक्रीजिंग फंक्शन होता, ना ये डिक्रीजिंग होता है, दोनों ही होता है। देखिए एक पॉइंट पे ये इंक्रीज डिक्रीज कर रहा है, फिर ये इंक्रीज भी कर रहा है, ठीक है। तो इसमें एक पर्टिकुलर वैल्यू कहाँ मिलती है, इसमें सबसे छोटी वैल्यू या सबसे बड़ी वैल्यू कहाँ मिलेगी, minus d by four a. आपको ये कंसेप्ट जरूर याद रखना है। अगर इतना याद हो गया तो चलिए एक क्वेश्चन की तरफ देखते हैं हम लोग। एक क्वेश्चन देखते हैं। आपको क्वेश्चन क्या करना है, आपका क्वेश्चन कहता है आपको निकालनी है range, range of y is equal to three x square plus four x plus five. अब आप कह सकते हो अरे सर ये तो मेरा Polynomial function जैसा लग रहा है मुझे, ठीक है लग रहा है, अच्छी बात है, लेकिन दूसरा क्या देखा आपने सर, इसमें ना डिग्री टू है। कैसी डिग्री है, टू है सर, तो degree two quadratic function. Quadratic function मतलब एक्स स्क्वायर के साथ में कोफिशिएंट कैसा है, थ्री। कैसा है सर, ये थ्री तो सर पॉजिटिव होता है, मतलब ए जो है मेरा जीरो से ज़्यादा हुआ। तो सर मेरा कुछ ना कुछ ग्राफ ना, मेरा जो कर्व आएगी कुछ ना कुछ इस तरीके की आएगी सर, इस तरीके की कर्व आएगी, ठीक है। इसकी रेंज निकालने के लिए मैं क्या कहता हूँ सर, मिनिमम वैल्यू, मैक्सिमम तो सर मेरी इनफाइनाइट है, मिनिमम मेरी निकलती है minus d by four a पे, निकाल लेता हूँ। इसमें जब आप डी निकालने जाओगे तो डी क्या होता है, b square minus four a c. अब बी की वैल्यू क्या है, चार, तो चार का स्क्वायर सोलह माइनस चार इंटू पाँच इंटू तीन, यहाँ से क्या है सोलह में चार पंजे बीस या साठ, साठ में से सोलह गए तो आपको गए सर चवालीस आ गया माइनस का। और आपको निकालना क्या, minus d by four a, तो minus d by four a क्या हो जाएगा, चवालीस अपॉन चार इंटू तीन, ए की वैल्यू तीन फोर थ्री बारह, इसको करोगे तो ये आएगा चार से काटोगे तो ग्यारह बटे तीन। तो रेंज क्या आ गई, अब इजीली बच्चा बच्चा बता देगा सर रेंज क्या है, रेंज सर मिनिमम वैल्यू क्या है, ग्यारह बटे तीन, मैक्सिमम वैल्यू इनफाइनाइट आ गई सर मेरी रेंज। इतना सा करना था। देखिए इसमें कई बार हम क्या करते हैं, हमें हमारे टीचर्स भी कई बार क्या सिखा देते हैं, कुछ टीचर्स मैंने देखा क्या सिखा देते हैं, ऐसा दिखा तो वो कहते हैं कि y की टर्म्स में बना लो बेटा, फिर x को y की टर्म्स में चेंज कर लेना, लास्ट में x में आके दोबारा चेंज कर लेना, ठीक है। या फिर completing the whole square method लगवा देते हैं, इसको बेटा ऐसे कंप्लीट कर लो होल स्क्वायर को तब निकाल लो। नहीं भाई, आपको कंप्लीट शॉर्ट दे तो दिया मैंने, इससे शॉर्ट क्या देगा कोई, इससे शॉर्ट कोई क्या देगा। जैसे आपको क्वाड्रेटिक दिखी आपको इसके पॉजिटिव, इसके साथ वाला कोफिशिएंट पॉजिटिव, तो मैक्सिमम तो सर मेरा इनफाइनाइट आएगा ही आएगा, ऊपर जाएगा तो इनफाइनाइट आएगा, लेकिन मिनिमम के लिए sir minus d by four a लगाऊंगा। आपने सिखा रखा है क्या लगाओगे, minus d by four a, हो गया आंसर।
अब एक चीज़ देखिए, एक कंसेप्ट आपको और सिखाता हूँ, फिर हमारी रेंज खत्म हो जाएगी, फिर हमारा रेंज का कंसेप्ट खत्म हो जाएगा। आपको कुछ डाउट्स होंगे तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। एक कंसेप्ट और सिखाना चाहता हूँ मैं आपसे। आपकी देखिए, जैसे डोमेन मैंने सिखाया था ना कि आर क्लब में सिखाता था, ऐसी रेंज में आपको कुछ क्लब वाला कंसेप्ट सिखाता हूँ, ठीक है। अच्छा कंसेप्ट है, आपको पसंद आएगा। अब देखिए, सपोज करना आपका क्वेश्चन कुछ ना इस टाइप से आ जाए, घूम फिर के आपका क्वेश्चन आ जाए, आपको निकालना है range, range of y is equal to under root में आ जाए अगर three x square plus four x plus five. Sir ये तो अभी देखा था, क्या देखा था? अभी देखा था सर, लेकिन वहाँ देखिए ध्यान से अंडर रूट नहीं लगा हुआ है। अब मैंने उसके ऊपर अंडर रूट लगा दिया, ठीक है, उसके ऊपर अंडर रूट लगा दिया। अब कैसे करेंगे सर? अब देखो मैं आपको एक चीज़ सिखाना चाहता हूँ यहाँ से कि जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन का मेरा ग्राफ होता है ना, वो तो हम जानते हैं कि मेरा इस टाइप का कोई ग्राफ होता है, ठीक है, ऐसा कोई ग्राफ होगा। लेकिन अंडर रूट एक्स का कर्व कैसा आता है? अंडर रूट एक्स का कर्व बेटा मेरा ये आता है, अंडर रूट एक्स का ऐसा कर्व आता है, रूट एक्स का, ठीक है, ऐसा कर्व होता है। ये कर्व कैसा है? ये कर्व सर देखिए लेफ्ट से राइट जाते हुए ये कर्व ऊपर जा रहा है सर, ऊपर जा रहा है मतलब ये इंक्रीजिंग Function है। मैं इसको ऐसे लिख रहा हूँ, इंक्रीजिंग Function है, या आप इसको पूरा लिख लीजिए। ये सर मेरा इंक्रीजिंग Function है। एक कंसेप्ट मैं यहाँ से सिखा रहा हूँ, जब भी आपका Function इंक्रीजिंग हो उसके अंदर कुछ बैठा हुआ है सर, अब अंडर रूट के अंदर मेरा कुछ बैठा हुआ बड़ा सा, ऐसे ही डोमेन में भी करते थे ना कि सर अंडर रूट के अंदर कुछ बैठा हुआ, डोमेन निकालने होते क्या कहते, रूट के अंदर सर एक Function छुपा बैठा है, इसको ग्रेटर इक्वल टू जीरो डाल दूं, डोमेन आ गई। रेंज निकाल दो, मैं क्या कह रहा हूं, रूट के अंदर सर कुछ Function बैठा हुआ है, तो रूट मेरा क्या डिसाइड करेगा कि वो इंक्रीजिंग होगा या डिक्रीजिंग होगा। तो रूट मेरा इंक्रीजिंग होता है सर, इंक्रीजिंग होता है तो एक चीज आपको यहां से क्या सिखा रहा हूं, जब भी इंक्रीजिंग Function होगा, नोट कर लीजिएगा इस चीज को, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताने जा रहा हूं मैं आपको यहाँ पे आज, नोट करके रखिएगा इस चीज को। इंक्रीजिंग Function जब भी आपका होगा, इंक्रीजिंग Function आपका जब भी होगा, आप क्या कहोगे उस केस में, आप कहोगे रेंज को वो डायरेक्ट ले लेगा, रेंज को डायरेक्ट लेगा, डायरेक्ट रेंज लेगा। और जब भी आपका डिक्रीजिंग Function होगा, आपका Function अगर डिक्रीजिंग हो जाता है तो वो क्या करेगा, वो रेंज को उल्टा कर लेगा। तो क्या करेगा, वैल्यू को पलट देगा।
वैल्यू को पलट लेगा, ठीक है, ऐसा कुछ कर लीजिए आप थोड़ा सा। अब ये सर आपने लिखा क्या है इसको सीखते हैं। आपको निकालना क्या था, आपको क्या निकालना था, मुझे निकालना था sir y is equal to under root में x square plus four x plus five, ये मुझे निकालना था सर। तो आप क्या कहोगे सर, मैं पहले इसका निकाल के देखूँ रेंज, अंदर बैठा क्या हुआ उसका रेंज क्या आएगा। आप कहोगे सर ये तो क्वाड्रेटिक है, क्वाड्रेटिक कुछ इस तरीके का होता है सर, इनफाइनाइट ऊपर वाली, ये वाली होती है minus d by four a. अभी निकाली थी minus d by four a की वैल्यू क्या आ गई थी, इस फंक्शन की रेंज तो सर मेरी ऐसी आ रही है कि ग्यारह बटे तीन से इनफाइनाइट। लेकिन हमने नया कंसेप्ट क्या सीखा, बाहर सर अंडर रूट लगा हुआ है, अंडर रूट कैसा फंक्शन होता है, अंडर रूट कैसा होता है सर, अंडर रूट का ग्राफ इस तरीके का बनता है। तो अंडर रूट तो सर एक इंक्रीजिंग फंक्शन है, इंक्रीजिंग फंक्शन है तो रेंज क्या रूल लिखवाया मैंने, इंक्रीजिंग है तो रेंज को डायरेक्ट लेगा, रेंज को डायरेक्ट लेगा मतलब, रेंज को डायरेक्ट लेगा मतलब इस y की जो रेंज होगी ना, इस y की जो रेंज होगी वो रेंज डायरेक्टली यही आ जाएगी जो अंदर वाले की होगी, यही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब इसको अगर डिक्रीजिंग होता तो क्या होता सर, उस केस को देख लेते हैं। डिक्रीजिंग होता तो क्या होता, उसका एग्जाम्पल भी देख लीजिए आप। सपोज करिए क्वेश्चन क्या है, आपको रेंज निकालनी है, range of y is equal to one upon three x square plus four x plus five. आप कहोगे सर बेसिकली फंक्शन है क्या मेरा, मेरा फंक्शन किस तरीके का है? आप कहोगे सर मेरा फंक्शन वन अपॉन एक्स की फॉर्म में है, वन अपॉन एक्स की फॉर्म में है तो वन अपॉन एक्स का ग्राफ कैसा होता है, तो वन अपॉन एक्स का ग्राफ बेटा मेरा इस तरीके का होता है। तो देखिए लेफ्ट टू राइट जब आ रहे हो तो हमेशा गिर रहा है, तो गिर रहा है तो कैसा फंक्शन है ये सर, डिक्रीजिंग फंक्शन है, डिक्रीजिंग फंक्शन है। डिक्रीजिंग फंक्शन क्या करेगा, अब इसकी, इसकी मुझे रेंज पता है सर, इसकी मुझे रेंज पता है कितनी आई थी, ग्यारह बटे तीन से इनफाइनाइट आई थी, लेकिन ये वन अपॉन की फॉर्म में बैठा हुआ है, वन अपॉन की फॉर्म में बैठा हुआ है, ये डिक्रीजिंग फंक्शन, डिक्रीजिंग फंक्शन है तो क्या करेगा, वैल्यू अपनी पलट देगा, वैल्यू अपनी पलट देगा। तो रेंज मेरा क्या आ जाएगा, रेंज मेरा वैल्यूज को उल्टी कर देगा, तो रेंज मेरा सर इनफाइनाइट से लेके ग्यारह बटे तीन क्या हो जाएगा रेंज मेरा। ध्यान से देखिएगा, पलट का मतलब क्या हो गया मेरा यहाँ पे, पलट का देखिए मतलब हो गया कि व-, तीन बटे ग्यारह से, या फिर वन बाई इनफाइनाइट कर लीजिए आप इसको। आप कहोगे ना पलट वाले केस में क्या कहोगे, आपका ग्यारह बटे तीन आया था तो ये वन अपॉन में चला गया, तो आप इसको कहोगे वन अपॉन में ग्यारह बटे तीन हो जाएगा सर मेरा, और वन अपॉन में इनफाइनाइट आ जाएगा। तो इसको जब सोल्व करोगे इसको सोल्व कर रहे हो तो सर मेरा तीन बटे ग्यारह आ गया। और वन अपॉन इनफाइनाइट कितना होता है, मैंने सिखाया आपको, वन अपॉन इनफाइनाइट जीरो होता है। तो इसको जब सही करके लिखोगे तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, आप अब आराम से कह सकते हो इसका आंसर सर मेरा ज़ीरो से तीन बटे ग्यारह आ जाएगा। ये होता है पलट देगा वाली चीज़ को, ठीक है। डिक्रीजिंग फंक्शन में उल्टा कर देता है, डिक्रीजिंग फंक्शन में उल्टा कर देता है, ठीक है। तो डिक्रीजिंग फंक्शन में क्या किया, यहाँ पे उल्टा कर दिया इन्होंने। तो करा क्या हमने, वन अपॉन की फॉर्म मैंने आपको एक इंक्रीजिंग भी दिखा दिया, एक आपको डिक्रीजिंग भी दिखा दिया कि कैसे होगा। एक दो एग्जाम्पल और करते हैं ताकि आपको कंसेप्ट बिल्कुल अच्छे से यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। ये हमारा कुछ लास्ट भी चल रहा है। अब सपोज करिए आपके सामने मैंने क्वेश्चन क्या दिया, आपके सामने क्वेश्चन क्या है बेटा, क्वेश्चन आपका ये कह रहा है कि y is equal to, range निकालनी है यहाँ पर भी, ठीक है। क्या निकालना है, रेंज निकालनी है। फंक्शन क्या है, y is equal to e की पावर में three x square plus four x plus five. देखिए वही एग्जाम्पल मैं बार बार क्यों ले रहा हूँ, three x square plus four x plus five quadratic है। अब आपको कंसेप्ट ही तो सिखाना है, इसलिए एग्जाम्पल मैं सेम सेम सा ही ले रहा हूँ। तो e की पावर में डाल दिया। अब आप क्या कहोगे सर, इसकी जो रेंज होती है ना, इसकी रेंज तो मैं जानता हूँ मेरी निकल के आई है ग्यारह बटे तीन से इनफाइनाइट, ये आई है। लेकिन ये e to the power x की फॉर्म है sir, e to the power x का ग्राफ कैसा होता है, ऐसा होता है सर, ऐसा होता है तो लेफ्ट से राइट में बढ़ रहा है सर, बढ़ रहा है तो मतलब इंक्रीजिंग फंक्शन, इंक्रीजिंग फंक्शन मतलब रेंज ऐसे की ऐसे ले लेगा, तो पूरे फंक्शन की जो रेंज होगी वो सेम आ जाएगी ऐसे की ऐसे, ठीक है। अब अगर यही क्वेश्चन, अगर यही क्वेश्चन ऐसा होता कि y is equal to e to the power minus में लिखा होता three x square plus four x plus five, ऐसा होता, तब आप क्या कहते, तब हम ये कहते सर मेरे को इसकी तो रेंज पता है ये होती है, लेकिन e to the power minus x का ग्राफ कैसा होता है मेरा, आप कहते सर मेरा ग्राफ ऐसा होता है, तो लेफ्ट टू राइट जाते हुए मेरा ग्राफ नीचे की तरफ गिर रहा है सर, तो ये डिक्रीजिंग फंक्शन होगा, डिक्रीजिंग हो गया तो वैल्यू को क्या करेगा, तो सर वैल्यू को पलट देगा, क्या कर लेगा, वैल्यू को पलट लेगा। अब वैल्यू को पलट लेगा तो क्या आ जाएगा मेरा, आप खुद बताओ। अब वैल्यू पलटेगा किस फॉर्म में, देखिए वो पलटी जाती है। देखिए जैसे यहाँ पे वैल्यू कैसे पलटाई मैंने, फंक्शन कैसा था, वन अपॉन एक्स था, तो मैंने वैल्यूज को वन अपॉन कर दिया, ठीक। यहाँ पे कैसे पलटी जाएंगी, फंक्शन कैसा था, e to the power x था, e to the power minus x था, तो वैल्यू कैसे पलटी जाएंगी, वैल्यू पलटी जाएगी मेरी, ये ध्यान देना बस यहाँ पे आपको, वैल्यूज पलटी कैसे जाएगी वो सीख लीजिए बस। वैल्यू पलटी जाएगी e to the power minus infinite से e to the power minus ग्यारह बटे तीन, ये मेरी वैल्यू पलटी जाएगी।
वैल्यू कैसे पलटी जाएगी, ऐसे पलटी जाएगी। अब देखिए क्यों है, क्यों लिख रहा हूँ मैं इस चीज़ को, क्यों लिख रहा हूँ वो भी जान लीजिए आप। आपकी वैल्यू पलट देगा, पलट देगा का मतलब अब आपका कुछ इस तरीके से बनना है, इनफाइनाइट से ग्यारह बटे तीन, सबसे पहला कंसेप्ट। फिर ये क्या होगा, अब ये ई की पावर में बैठा था तो रेंज जो हो जाएगी ना, ई की पावर में बैठा है तो रेंज क्या हो जाएगी, ई की पावर माइनस इनफाइनाइट से लेके ई की पावर माइनस ग्यारह बटे तेरह। और अभी पीछे मैंने आपको कुछ याद करने लायक चीजें बताई थी, e to the power minus infinite कितना होता है, जीरो होता है सर, और ये e to the power minus ग्यारह बटे तीन ऐसे ही रह जाएगा। हो गया आपका आंसर, रेंज आपका आ गया, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या किया था, यहाँ फिर आपको समझा देता हूँ, हो सकता है काफी बच्चों को ना थोड़ा सा डाउट हो गया होगा। यहाँ पे यहाँ किया क्या है, असल चीज मैंने क्या करी है, मैंने क्या देख लिया कि मेरा क्या होगा, मेरा होगा सर डिक्रीजिंग फंक्शन। डिक्रीजिंग होगा तो क्या करेगा, वैल्यूज को पलट लेगा, पलट लेगा तो मतलब इसको पलटेगा जब, तो सर मेरा इनफाइनाइट से ग्यारह बटे तीन होगा। अब सर ये तो था मेरा जब ये x की फॉर्म होती, लेकिन वन अपॉन एक्स बनाना है तो मेरे को रेंज भी कैसी बनानी पड़ेगी, वन अपॉन इनफाइनाइट करनी पड़ेगी सर, वन अपॉन ग्यारह बाई तेरह तीन, और यहाँ से मेरी क्या बनेगी जीरो, यहाँ से तीन बाई ग्यारह, ऐसे ही चलता है मामला, ठीक है। एक क्वेश्चन और लिख लीजिए मेरे लिए, <clears throat> एक क्वेश्चन और लिखिए, एक क्वेश्चन मैं आपको और देता हूँ, ठीक है। सपोज करना है हमें कि y कितना है मेरा, एक क्वेश्चन आपको और देता हूँ। आप ये सपोज करिए कि आपके सामने लिखा हुआ है साइन में, या फिर इधर नहीं, ये चलते हैं हम लोग, हमारे सामने ना ऐसा लिखा हुआ है y is equal to, last question है आज का, ठीक है, y is equal to, इसकी रेंज निकालेंगे sine inverse x square plus x plus one, ये मेरे सामने लिखा हुआ है, ठीक है। तो आप क्या कहोगे सर, ये मेरा जो फंक्शन है ना, ये मेरा कुछ इस तरीके का फंक्शन है sir, y is equal to sine inverse में कुछ लिखा हुआ है अंदर x, ठीक। तो पहले तो मैं देख लेता हूँ मेरा डिक्रीजिंग होगा या इंक्रीजिंग होगा। साइन इनवर्स करूंगा तो सर साइन इनवर्स का ग्राफ कुछ इस तरीके का बनता है, ये तो सर लेफ्ट से राइट जाते हुए इंक्रीज हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है सर, ये तो इंक्रीजिंग ग्राफ है। कैसा ग्राफ है ये सर, मेरा इंक्रीजिंग कर्व है। अब सर मेरी इंक्रीजिंग कर्व है ना, तो इंक्रीजिंग कर्व मेरी क्या कहेगी सर, इंक्रीजिंग कर्व मतलब सेम ले लेगा, मतलब सेम वैल्यूज लेगा रेंज की, सेम वैल्यूज लेगा, ठीक है, पलटेगा नहीं सर। अब इसकी आएगी कितनी एक्स स्क्वायर प्लस, आप कहोगे सर ये तो एक्स स्क्वायर मतलब ये तो सर कुछ इस टाइप का ग्राफ होगा, मतलब ऊपर तो इनफाइनाइट होगा, यहाँ क्या होगा आप कहोगे minus d by four a होगा सर। इसका minus d by four a निकालोगे तो डी कैसे आएगा, इसका डी बी स्क्वायर मतलब one minus four a c four, यहाँ से तो माइनस थ्री आ गया, ये आया डी की वैल्यू, और फोर ए की वैल्यू चार आ गई, तो minus d by four a कितना आया, आप कहोगे minus d by four a आया sir, minus minus three, three upon four आ गया। तो यहाँ से आपकी रेंज कितनी निकल के आएगी, आप कहोगे सर रेंज मेरी जो आएगी थ्री बाई फोर से इनफाइनाइट आ जाएगी।
ये मेरी सर यहाँ से रेंज निकल के आ जाएगी, थ्री बाई फोर से इनफाइनाइट आ जाएगी, ठीक है। ऐसा आपका हुआ। उम्मीद करते हैं आपको रेंज का कंसेप्ट ना बेटा पूरा कंसेप्ट अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। रेंज हम लोग अभी यहाँ पे अपनी ख़त्म करते हैं। रेंज के बाकी क्वेश्चंस और होते हैं, लेकिन अब मैं ये मानता हूँ कि आप सारी चीज़ें अच्छे से कर लोगे, ठीक। आपको क्या एक कंसेप्ट मैंने यहाँ पे बताया कि पहले आप अंदर की चीज़ों को के ऊपर जाएंगे, ठीक है। आप जब भी फाइनाइट सेट कर रहे होंगे, कुछ मैंने आपको डायरेक्ट रिजल्ट्स लिखवा दिए हैं, वो डायरेक्ट रिजल्ट्स की फॉर्म में आपके जब भी आंसर होंगे तो आप उस तरीके से करिएगा। और आपके कभी भी ऐसे होंगे कि काफ़ी सारे फंक्शंस हैं, एक फंक्शन में दूसरा फंक्शन आ जाता है, जैसे एक्सपोनेंशियल में आ गया, ट्रिग्नोमेट्रिक में आ गया, ऐसा आ जाता है, तो वहाँ मोस्टली क्वाड्रेटिक लिखी होंगी, ठीक है, क्वाड्रेटिक लिखी होंगी, ये भी याद रखिएगा, क्वाड्रेटिक मोस्टली लिखी होंगी ज़्यादा केसेस में। तो उस केस में क्या करोगे, पहले वो अंदर वाली चीज़ का निकाल के बाहर वाले को बस ये देख लेना है कि फंक्शन इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग है। इंक्रीजिंग है तो सेम वैल्यूज लेगा, डिक्रीजिंग है तो पलट देंगे। पलटने के बाद जिस फॉर्म का फंक्शन होगा रेंज को भी उसी फॉर्म में ले आएंगे, ठीक। तो आज हमारे यहाँ पे रेंज वाला कंसेप्ट भी क्लियर हो गया, कंप्लीट रेंज हो चुका है। एक पार्ट और आएगा फंक्शंस के ऊपर, ठीक है। आप भी सोचोगे सर फंक्शंस ज़्यादा बड़ा चल गया हमारा, लेकिन देखिए फंक्शन चैप्टर बेटा थोड़ा बड़ा होता है, अच्छे से सीख जाओगे तो नेक्स्ट भविष्य में जब आगे वाले चैप्टर्स होंगे उनमें आपको डाउट्स नहीं होंगे, ठीक है। तो function range complete, types of function complete, domain complete, function क्या होता है सब कंप्लीट। अब सिर्फ एक पार्ट बचा है हमारा, हो सकता है थोड़ा लंबा भी होगा। एक पार्ट क्या बचा है उसमें हम लोग सीखेंगे कि टाइप्स ऑफ फंक्शन में सीखेंगे one one, onto, into, many one function, ये सब सीखेंगे, बाइजेक्टिव, सर्जेक्टिव, इंजेक्टिव, ये सारे फंक्शंस और इनकी शॉर्टकट ट्रिक्स क्या होती है वो सीखेंगे, और इन्हीं के ऊपर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस होते हैं वो सीखेंगे, ठीक है। तो आपको अगर लेक्चर पसंद आ रहे हैं, आपको पसंद आ रहा है कि सर अच्छा पढ़ा रहे हो, तो लाइक करो सेशन को, आप अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हो बेटा, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को ताकि जो और वीडियोस आएंगी वो आप तक आ पाए, ठीक है। एक बेल आइकन होगा उसको आप प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशंस ऑन हो जाए आपकी, जब भी मेरी वीडियो आएगी आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगी कि VMaths ने अपलोड कर दिया है नया वीडियो, ठीक है। तो आज के लिए ये वीडियो इतनी रखते हैं। Thank you very much.